हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का sunshine softnet में। आंगनवाड़ी केंद्रों पर गड़बड़ घोटाला आया है सामने, पीली दाल के पीछे काला खेल। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जो है दैनिक भास्कर का जो है न्यूज़पेपर आज का कह रहा है। और ऐसा क्यों कहा जा रहा है वो भी हम आपको दिखाएंगे, उसमें क्या-क्या लिखा जा रहा है। जहां पर बताया जा रहा है कि जो विभाग द्वारा जो रेट दिया जा रहा है सामग्री खरीदने के लिए, जिसमें आप देखिए बाजार में अगर 30 से 35 रुपए किलो आलू बिक रहा है, लेकिन आंगनबाड़ी पर सेविका द्वारा जो है 7 रुपए किलो आलू खरीदा जा रहा है। अब ये कैसे खरीदा जा रहा है ये भी आपको जो है इस न्यूज़पेपर में बताया जाएगा। और उनहत्तर रुपये दाल खरीदा जा रहा है, जहां पर बाजार में जो है एक सौ बीस रुपये किलो दाल बिक रहा है। राज्य में जो है हर जिला में एक डीपीओ होती है ICDS की, जो कि सभी सामग्री का रेट जो है जो विभाग के द्वारा दर दिया जाता है उस हिसाब से वो जो है वाउचर कलेक्ट करती है। तो उन्होंने क्या कहा है न्यूज़ रिपोर्टर को, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि दैनिक भास्कर के रिपोर्ट में क्या-क्या कहा जा रहा है। तो हमारे पास यहाँ पर दैनिक भास्कर का आज का ये जो है न्यूज़पेपर है, मुजफ्फरपुर से ये जो है रिपोर्टिंग आ रही है सत्रह दस दो हज़ार चौबीस, यानी कि जो है आज जो है सत्रह अक्टूबर, इसी दिन को जो है इस पेपर, इसी डेट में जो है इस न्यूज़ को छापा गया है। पोषाहार में खेल, इसका जो शीर्षक है, बाजार में तीस रुपये किलो आलू और एक सौ साठ रुपये किलो बिक रही है दाल। आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए 7 रुपये किलो आलू और उनहत्तर रुपये किलो दाल खरीद कहां से हो रही है, ये सवाल उठाया है दैनिक भास्कर ने। क्योंकि जब बाजार में अगर रेट ज़्यादा है तो आंगनबाड़ी पर कम रेट पर किस तरह से खरीदारी हो रही है। अगर कम रेट पर खरीदारी हो रही है तो जरूर यहाँ पर मात्रा से जो है या फिर मात्रा या फिर गुणवत्ता से जो है खिलवाड़ हो रहा है। आगे इसमें क्या कहा जा रहा है, मेनू में कटौती कर पोषाहार की क्वालिटी से समझौता यहाँ पर किया जा रहा है ICDS विभाग द्वारा। चलिए देखते हैं क्या क्या कहा जा रहा है। ये जो रिपोर्टिंग की गई है धनंजय मिश्रा द्वारा की गई है, जो कि मुजफ्फरपुर से है, और ये जो रिपोर्ट है ये मुजफ्फरपुर जिला से आ रहा है। बाकी ये जो रिपोर्टिंग है पूरे जिला में, बिहार के जितने भी जिले हैं सब पर ये लागू हो रहा है। इसमें क्या क्या कहा जा रहा है देखिए, बाजार में इन दिनों आलू का रेट जो है तीस से पैंतीस रुपए किलो व दाल का डेढ़ सौ से एक सौ साठ रुपये प्रति किलो बिक रही है। आश्चर्य की बात यह है कि इतनी महंगाई के बावजूद बाजार रेट से तीन गुना कम यानी कि 7 रुपये किलो आलू और उनहत्तर रुपये किलो दाल खरीदकर बिहार के आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को पोषाहार दिया जा रहा है। कैसे दिया जा रहा है? इसी तरह बाजार में 9 रुपये पीस अंडा मिल रहा है, जबकि आंगनबाड़ी केंद्रों पर महज छः रुपये पचासी पैसे की दर से जो है अंडा खरीदकर पोषाहार में दिया जा रहा है।
इसके अलावा सोयाबीन समेत अन्य कई सामान भी बाजार मूल्य से काफ़ी कम कीमत पर खरीद कर पोषाहार में खिलाया जा रहा है। इतना ही नहीं, आंगनबाड़ी सेविकाओं द्वारा इसी मूल्य पर आलू, दाल व अन्य सामान की खरीदारी का पक्का बिल भी जमा किया जा रहा है। यानी कि बाजार में रेट है ज़्यादा, लेकिन आंगनबाड़ी सेविकाओं द्वारा जो है पक्का बिल कम रेट में, तीन गुना कम रेट में जो है पक्का बिल बनाकर जो है जमा किया जा रहा है। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि अप्रत्याशित बिल जमा किए जाने पर भी जिला से लेकर मुख्यालय तक किसी ने भी कभी सवाल नहीं उठाया है। जाहिर है पोषाहार में दी जा रही पीली दाल के पीछे काला खेल चल रहा है। पोषाहार के मेनू में कटौती के साथ साथ क्वालिटी से समझौता कर इसकी पूर्ति की जा रही है। पोषाहार की थाली में दाल की पानी अधिक नजर आती है। यानी दैनिक भास्कर द्वारा यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो पोषाहार मिल रहा है अगर कम रेट में खरीदा जा रहा है तो यानी कि जो है दाल में जो है अधिक पानी मिलाकर दिया जा रहा है, जिसके कारण आए दिन आंगनबाड़ी केंद्रों पर हंगामा की घटना होती है। दरअसल जिले में कुल 5617 आंगनबाड़ी केंद्र है, जिनमें एक लाख अड़सठ हजार पाँच सौ दस बच्चे नामांकित हैं। इन केंद्रों पर छः वर्ष तक के बच्चों को पौष्टिक गर्म खाना देने के लिए समेकित बाल विकास कार्यक्रम चलाया जाता है। वहीं गर्भवती व धात्री महिलाओं को भी कुपोषण से बचाने के लिए टेक होम राशन यानी कि टीएचआर दिया जाता है। इसकी जो खरीदारी है वो बाजार से की जाती है। फिर यहाँ पर दाया भाग में जो है कहा जा रहा है आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए निर्धारित मेनू, यानी कि आंगनबाड़ी पर जो खाना बनता है किस किस दिन जो है वो कौन कौन से खाना मिलता है वो यहाँ पर बताया जा रहा है। जैसे सोमवार को यहाँ पर पुलाव बनता है और नाश्ता में फल का यहाँ पर कहा जा रहा है। मंगलवार को आलू चना की सब्जी व चावल और साथ में दूध। बुधवार को सोयाबीन दाल की सब्जी, चावल, मूंगफली या फिर अंडा। गुरुवार को रसियाव, नाश्ते में फल या फिर दूध। शुक्रवार को कद्दू दाल की सब्जी, चावल, अंडा या फिर मूंगफली नाश्ते में। शनिवार को खिचड़ी और नाश्ते में फल। ये यहाँ पर मेनू बताया जा रहा है। फिर नीचे में यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है सामान की कीमत, यानी कि जो बाजार का दर है और विभाग की द्वारा जो दर दी जा रही है उसमें अंतर यहाँ पर बताया जा रहा है। सामान यहाँ पर ऊपर में कहा जा रहा है अरहर दाल, जो कि बाजार में जो है एक सौ साठ रुपये किलो है, विभाग के द्वारा जो दर दिया जाता है वो उनहत्तर रुपये किलो दिया जा रहा है। मूंग दाल एक सौ तीस रुपये किलो बाजार में बिक रहा है, जो विभाग के द्वारा जो दिया जा रहा है रेट वो है अस्सी रुपये किलो। मसूर दाल एक सौ दस रुपये किलो बाजार में मिल रहा है और विभाग के द्वारा जो रेट दिया जा रहा है वो है उनहत्तर रुपये किलो।
सरसों का तेल जो है बाजार में एक सौ सात रुपये बिक रहा है। विभाग द्वारा इसकी खरीदारी करने के लिए जो रेट तय की गई है वो है एक सौ दस रुपये किलो। चना बाजार में सौ रुपये किलो है, विभाग द्वारा जो है सत्तर रुपये किलो दिया जा रहा है। सोयाबीन बाजार में जो है एक सौ दस रुपये किलो है और विभाग द्वारा जो है नब्बे रुपये किलो दिया जा रहा है। अंडा बाजार में नौ रुपये पीस बिक रहा है और विभाग द्वारा जो है छः रुपये पीस दिया जा रहा है। अब यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप देखिएगा जो डीपीओ के साथ संवाद किया गया है, डीपीओ ने क्या कहा है वो हम आपको बताएंगे। और फिर यहाँ पर राइट साइड में जो है जो आंगनबाड़ी कर्मी संघ है उनके द्वारा क्या कहा जा रहा है वो आपको यहाँ पर बताया जा रहा है। तो सबसे पहले डीपीओ क्या कह रही है, डीपीओ का कहना है मुख्यालय की ओर से सभी सामान का रेट निर्धारित है। राज्य स्तरीय बैठक में रेट रिवाइज करने को लेकर उच्च अधिकारियों को अवगत कराया गया है। हालांकि किसी आंगनबाड़ी सेविका ने रेट कम होने से संबंधित लिखित शिकायत नहीं की है। ये बात आपको ध्यान देना है। देखिए क्या कहा जा रहा है कि किसी भी आंगनबाड़ी सेविका द्वारा जो है ये लिखित शिकायत नहीं की गई है कि जो है बाजार में रेट ज़्यादा है और विभाग द्वारा जो रेट है वो कम दिया जा रहा है। इसकी कोई भी लिखित शिकायत डीपीओ को नहीं प्राप्त है। और ये जो डीपीओ है वो है मंजू वर्मा, जो कि मुजफ्फरपुर जिला की डीपीओ है ICDS. फिर आंगनबाड़ी कर्मी संघ जो है वो क्या कह रही है, कम रेट होने के कारण लाभुकों के हिस्से में कटौती होती है। रेट बढ़ाने के लिए विभाग को लगातार अनुरोध किया जाता है। सरकार को टीएचआर के लिए उचित दर तय करनी चाहिए। ये आंगनबाड़ी संघ जो है प्रतिमा कुमारी जो कि जिला सचिव है आंगनबाड़ी कर्मी संघ, उनका कहना है। यहाँ पर आंगनबाड़ी संघ कह रहा है कि हम बराबर सरकार को ये लिखित शिकायत दे रहे हैं कि जो आंगनबाड़ी पर जो रेट दिया जा रहा है वो कम दिया जा रहा है, बाजार मूल्य से जो है कम दिया जा रहा है। लेकिन डीपीओ कह रही है कि जो है हमें कोई भी जो है लिखित शिकायत प्राप्त नहीं हुई है। इसके ऊपर आपको क्या कहना है आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ।